हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं INCCS channel.
Hello friends, welcome to INCCS Academy of Chinese Language. So आज हम लोग यूनिट फोर पढ़ने वाले हैं और यूनिट फोर का जो टॉपिक है वो है मंथ, महीना, जिसको आप हिंदी में मास भी बोलते हो। तो मंथ को हम लोग चाइनीज में क्या बोलते हैं इसके बारे में आज पढ़ेंगे। सो, जैसा कि आपको पता है कि जो यूनिट का सीक्वेंस है हमारा, unit one, unit two, unit three, month, day, उसके बाद वीक, उसके बाद प्रोनाउन, उसके बाद आप मंथ पे आ रहे हैं। नेक्स्ट जो वीडियो होगा ईयर पे होगा। तो ये आपका एक सीक्वेंस में है, तो आप सारे वीडियोस देखना ना भूलें और हमारे वीडियो को, हमारे चैनल को बेसिकली आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आने वाले सारे वीडियोस बहुत इफेक्टिव होने वाला है, बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। जैसे कि आपने सारे वीडियोस में भी देखा होगा कि टॉपिक्स है, उसके बाद उसका एप्लीकेशंस है, उसके बाद उसका टेक्निक्स है, उसके बाद उसका प्रैक्टिस है। तो आप ये सारे वीडियोस देख सकते हैं और इस वीडियो के अनुसार आप अपना प्रैक्टिस स्टार्ट कर सकते हैं। तो अब आपका जो चाइनीज का जो मेन कोर्स है वो स्टार्ट हो चुका है। लेट्स स्टार्ट. अब हम यूनिट फोर पढ़ते हैं। So today we are going to study unit four. आज हमारा यूनिट फोर है। सो फोर को हम लोग चाइनीज में कैसे बोलते हैं? फर्स्ट जो वर्ड था स, राइट? स ध्यान से देखेंगे, एक्चुअली यूनिट फोर को हम लोग स पढ़ते हैं, राइट? सो अगर फोर्थ यूनिट बोलते हैं तीस, तीस अनख आपको पता है। सो तीस ख, तीस ख क्या हो गया आपका यूनिट फोर। लेट्स सी अब यूनिट फोर में हमने क्या टॉपिक डाला है, मंथ। सो मंथ को हम लोग फर्स्ट हम देखते हैं, मंथ को हम लोग आप देखिए क्या बोलते हैं, मंथ। सो मंथ को हम लोग बोलते हैं वे, Y U E, Y U E, वे मीन्स मंथ, वे, वे मीन्स मंथ। आपको याद कर लेना है, वे मीन्स मंथ। जैसा कि आपने डे को याद किया था थियान, वीक को याद किया था सिंगची या चौ, वैसे ही ठीक सिमिलर है। मंथ वन वर्ड वे, सो वे मीन्स मंथ। सो यूनिट फोर今天我们要学习，अब ध्यान से देखेंगे,今天我们要学习第四课。今天我们要学习第四课，right? So यहाँ पे देखें, 今天我们要学习第四课。So स क्या हो गया एक्चुअली आपका, स है four. So today we are going to study unit four. 今天我们要学习第四课，ठीक है,四课 is fourth unit. 今天 today 我们 we 学习 study, okay, वे means month. अब हम जैसा कि देखते हैं।
नेक्स्ट सेशंस देखेंगे तो नेक्स्ट नेक्स्ट सेशंस में मंथ को अब क्या बोलते हैं, मंथ को हम लोग वे, जैसा कि हमने पढ़ लिया, वे मीन्स मंथ, राइट। सो अब यहाँ पे अपना आप देखेंगे चाइनीज कैरेक्टर भी है, वे फिनिन साउंड है, वे हिंदी में है, सो वे मीन्स मंथ। अब हमको लॉजिकली समझना है कि मंथ को हम लोगों ने कितने भागों में बांटा है। मतलब आप देख सकते हैं कि मंथ को हम लोग कैसे यूज करते हैं, प्रोनाउंसिएशंस करते हैं। तो मंथ्स को बेसिकली जो हम यूज करते हैं, आप देखेंगे जनवरी, राइट, नेक्स्ट है आपका फेब्रुअरी, वैसा ही है मार्च। तो अगर हम नंबर्स में काउंट करें तो जैन 1, फेब 2, मार्च 3, 4, 5, 6, 6 और दिसंबर जाते जाते आपका 1 टू 12 होता है। तो जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था, हिंट किया था कि चाइनीज का जो नंबर्स है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। चाइनीज के नंबर्स को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है चाइनीज लैंग्वेज में। तो आप देखेंगे यहाँ पे मैंने नंबर लिखा है ई अर सन स ओ लियो छी पा च्यो श श ई श अर। अगर आपका नंबर्स 1 टू 10 याद है तो श ई इलेवन श अर ट्वेल्व, मतलब आपका मंथ कंप्लीट। कितना टाइम लगेगा? 1 मिनट्स। आपको क्या करना है, सीक्वेंस याद करना है, पहले आपका नंबर बोलना है और फिर आपको मंथ बोलना है। मतलब मंथ का first number and then month. So जनवरी का प्रैक्टिस करते हैं। आप ध्यान से देखेंगे हिंदी में भी लिखा हुआ है और आपका चाइनीज कैरेक्टर भी है अगर आपको प्रैक्टिस करना है। सो ई वे, ई वे, ई वे इज जनवरी, अर वे इज फरवरी, सन वे, सन वे इज एक्चुअली मार्च, स वे अप्रैल, उ वे मई, लिउ वे इज जून, छी वे जुलाई, पा वे अगस्त, चिउ वे सितंबर, श वे, ध्यान से देखिए, श वे बेसिकली आपका श वे अक्टूबर, श ई वे नवंबर, श अर वे दिसंबर। तो आपका नंबर्स कितना हुआ? 12। मंथ कितना हुआ? 12 मंथ्स। कैसा हो गया? ई वे, अर वे, सन वे, स वे, उ वे, लिउ वे, छी वे, पा वे, छिउ वे, श वे, श ई वे, श अर वे। अब आप इसको आप 2 से 3 बार प्रैक्टिस कर सकते हैं। ये आपका 2 मिनट्स का काम था बेसिकली। अगर आप ध्यान से पढ़ेंगे इसको तो आपको 2 मिनट्स से ज्यादा टाइम नहीं लगेगा।
एक बार और प्रैक्टिस कर लेते हैं। 一月、二月、一月 Jan, 二月 Feb, 三月 March, 四月 April, 五月 May, 六月 June, 七月 July, 八月 August, 九月 September, 十月 October, 十一月 November, 十二月 December। तो आपका मंथ क्लियर हो चुका है अभी तक।